प्रिय दर्शकों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है my green garden यूट्यूब चैनल में। आज एक ऐसे पौधे को हम लगाएँगे जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता ही है और हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। यह है rubber plant. इसका साइंटिफिक नेम है फिकस इलास्टिका। इसको लगाने से हमारे घर की जो हवा है शुद्ध होती है। जो लोग शहरों में रहते हैं उनके लिए ये पौधा काफ़ी स्टाइलिश और काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। तो चलिए इसको हम लगाते हैं। इसको लगाने के लिए हमें चाहिए 50 परसेंट नॉर्मल गार्डन सॉइल, 25 परसेंट कोकोपीट और 25 परसेंट रिवर सैंड। अब एक हम यहाँ पर 12 इंच का पॉट का प्रयोग कर रहे हैं जिसमें हम नीचे से कंकड़ या फिर इस तरह के ठिकड़े रखेंगे और सॉइल को मिक्स मिक्स करके इस तरह से हम पॉट में भर लेंगे। पूरा भी हमें नहीं भरना है, आधा ही भरेंगे। और अब यहाँ पर हमारा ये प्लांट है जो हम एक नर्सरी से ले आए थे। अब इसकी रूट ज़्यादा बढ़ गई है तो इसको हम कट कर देंगे। अब प्लास्टिक बैग को कट करके हटा लेंगे। इसकी रूट को इसलिए हम कट कर दिए हैं क्योंकि इस प्लांट को हमें बहुत ज़्यादा भी बड़ा नहीं करना है। तो जिस प्लांट की रूट जितना नीचे तक जाती है वो प्लांट उतना ही विकास करता है। तो अब यहाँ पर हम बिल्कुल सेंटर में रखेंगे पॉट के और इस तरह से थोड़ा सा दबाकर इसको सेट कर देंगे और जो सॉयल है इसको हम किनारे से भर देंगे। पूरा गमले में इसीलिए पहले नहीं भरे थे, तो इस तरह से हमें साइड से भर देना है। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो इसकी पत्तियाँ हैं कितनी सूखी सी लग रही हैं, क्योंकि ये प्लास्टिक बैग में था और जो इसकी सॉयल थी ये काफ़ी हार्ड हो गई थी, तो इसमें जब पानी डाला जाता था तो ये इकट्ठा नहीं होता था। अब पानी डालकर इसको दो से तीन दिन के लिए हम इसको धूप में नहीं रखेंगे डायरेक्ट, फिर उसके बाद हम डायरेक्ट सनलाइट में इसको हम रख सकते हैं। तो इसको लगाए हुए हमें चार महीने हो गए हैं। चार महीने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कितना ग्रोथ हो गया है। एक छोटे से हम गमले में लगाए थे फिर भी ये प्लांट इतना बड़ा हो गया है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इसकी इसकी जो लीफ होती है यहाँ से आपको शंकु के आकार का इस तरह से नुकीला सा ये बना हुआ है बिल्कुल इसके सेंटर पर। तो यहीं से इसकी जो है लीफ निकलती है। यहाँ पर एक कवर रहता है, कवर के अंदर लीफ रहती है बिल्कुल मुड़ी सी, फिर एक कवर हटता है तो इसकी लीफ पहले मुड़ी सी रहती है फिर बाद में फैल जाती है। तो इसी तरह से इसकी लीफ निकलती है। तो इतना प्लांट है, इतना बड़ा हो गया है नीचे से इसकी जो जब इसकी लीफ जो गिरती है काफ़ी अच्छी लगती है, बिल्कुल येलो कलर में हो जाती है। तो इसमें ऊपर से इस तरह से डस्ट पड़ जाती है तो इसको हमें धुलना पड़ता है। तो हम यहाँ पर एक कप पानी लेंगे एक प्लेट में और एक चम्मच शैम्पू डालेंगे और इस तरह का हम स्पंज ले लेंगे। अब इसको पहले मिक्स कर लेंगे शैम्पू को पानी में, फिर खूब बढ़िया से इस तरह से घोल के और हम इसकी पत्तियों को धो लेंगे। तो आप अगर इसको बाहर रखे हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा डस्ट है तो आप इसको 10 दिन पे 15 दिन पे इसकी पत्तियों को इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। अगर घर के अंदर रखे हैं तो थोड़ा कम इसकी डस्ट पड़ती है, इसको हम बाहर रखे हुए थे तो बहुत ज़्यादा डस्ट पड़ गई है। बारिश हो रही थी, यहाँ पर ज़्यादातर बारिश की जो पानी है, बूंदे है, उसकी ही इस पर स्पॉट पड़ा हुआ है। तो इस तरह से हम रगड़ कर इसको हल्के हाथों से ही रगड़ेंगे, ज़्यादा नहीं रगड़ेंगे, नहीं तो पत्तियों पर स्क्रैच पड़ सकता है। अब इस तरह से धुल देंगे तो आप देख पा रहे हैं कितनी इसमें शाइनिंग है पत्तियों में, वैसे भी नेचुरल इसमें शाइनिंग रहती है। अब इस तरह से शैम्पू से हम इसको धुल लिए हैं, फिर पानी से धुलेंगे। तो यहाँ पर हमें स्प्रे करके धुलना है ताकि जो इसका पानी है ये रूट में ना जाए। अगर रूट में जाएगा तो पौधों को थोड़ा प्रॉब्लम कर सकता है, इसीलिए हमें हल्का स्प्रे करके इस तरह से धुल देना है, सारा शैम्पू छूट जाए। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है प्लांट देखने में। तो आप अपने घर में इस पौधे को लगाएँ। अगर इसको आप घना बनाना चाहते हैं तो इसको आधे पर से कट कर दीजिए और उसको दूसरी जगह कटिंग करके लगा दीजिए, नया पौधा बना लीजिए। और फिर जहाँ से आप कट करेंगे वहाँ से इसकी कई सारी ब्रांच, न्यू ब्रांच आएँगी। तो अब ये पौधा जो है जब इसका थोड़ा सा वेट ज़्यादा हो जाता है तो ये झुकने लगता है, क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ हैं काफ़ी चौड़ी होती हैं, इसकी थिकनेस कुछ ज़्यादा होती है, इसमें वज़न होता है इसकी पत्तियों में। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कितनी इसकी पत्तियाँ बड़ी हैं और इसकी मोटाई भी ज़्यादा होती है, तो इसीलिए झुक जाता है। तो इसको हमें सपोर्ट देने की ज़रूरत है। और इसकी पत्तियों को आप नीचे से देखेंगे थोड़ा सा पर्पल और रेड कलर मिक्स रहती हैं और ऊपर जो रहता है डार्क ग्रीन कलर का रहता है, जो कि इसको बहुत ही स्टाइलिश बनाता है। तो चलिए इसको हम सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पर कोई स्टिक आप ले लीजिए जो आपको अच्छी लगे। यहाँ पर एक बांस की जो डंडी है उसका ही प्रयोग कर रहे हैं। नीचे इस तरह से आप गड़ा दीजिए गमले में और फिर इसको हमें एक रस्सी से बाँध देना है। तो ये जो पौधा है, ये प्लांट है, ये सीधा हो जाएगा। तो इसी तरह से इसको हम थोड़ा बड़ा ही किए हैं क्योंकि अभी ये प्लांट बढ़ेगा, चार महीने में इतना बड़ा हो गया है तो ये बढ़ता रहता है। जब थोड़ा और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो इसको हम आधे पर से कट कर देंगे और वहाँ से घना हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने घर पे लगा सकते हैं रबड़ के प्लांट को। अब इसको हम बाहर रखे हुए थे, इस समय बारिश हो रही थी तो इसकी मिट्टियाँ हैं जो ऊपर से बह गई हैं, तो इसमें हमें थोड़ी सी मिट्टी को डालना है। नीचे से पानी तो निकल रहा था, लेकिन जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो मिट्टियाँ बह जाती हैं, जब पानी नीचे से नहीं निकल पाता है। तो इसीलिए जो मिक्सचर हम पहले डाले थे लगाते समय, वही मिक्सचर फिर हम फिर से भरेंगे। इसमें हम किसी प्रकार का ऑर्गेनिक खाद नहीं डाल रहे हैं। अगर आप इस पौधे की ज़्यादा ग्रोथ चाहते हैं, ज़्यादा बड़े गमले में लगा रहे हैं, इसको आप कटिंग करके घना करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर 25% जो है ऑर्गेनिक खाद को मिला सकते हैं। जहाँ पर हम कोकोपीट मिलाएँ, आप वहाँ पर ऑर्गेनिक खाद को मिक्स करके आप इसमें लगा दीजिए ऊपर से इस तरह से, और फिर पानी दे दीजिए, आपके पौधे का बहुत अच्छा विकास होगा। तो आप अपने घर में ज़रूर इस प्लांट को लगाएं। अगर आप शहर में रह रहे हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है, तो इस तरह से जगह नहीं होती है, अक्सर शहरों में बहुत कम जगह होती है, तो आप अपने बालकनी में, आप अपने घर के अंदर इंडोर या फिर अगर घर के बाहर जगह है तो आप इस पौधे को ज़रूर लगाइए, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।